So hey everyone, welcome again on your channel Alpha Trading. और आज हम बहुत टाइम के बाद फिर से वापस आए हैं वीडियो में। तो आज का मेन टॉपिक रहेगा आप लोगों का कि थ्री सक्सेसफुल जो ट्रेडर्स की रूल्स रहते हैं वो क्या-क्या रहते हैं। तो उससे पहले आपको ये बताऊंगा, ये प्लेटफॉर्म है, यहाँ पे आके आप ट्रेड कर सकते हैं ऑन binary trading बेसिस, और वहाँ पे आप देख भी सकते हैं कि लोग जो हैं पर डे पर मंथ किस हिसाब से अर्निंग करते हैं। लेकिन हाँ, अर्निंग के पीछे लॉसेस भी रहते हैं, तो वो हमेशा याद रखिएगा। तो on the topic let's start our video. तो सबसे पहला जो आपका रूल रहेगा वो रहेगा रिस्क मैनेजमेंट। It means कि आपका रिस्क मैनेजमेंट वन डॉलर से हंड्रेड डॉलर्स, ओके, ये दो चीज़ें इन दोनों में सेम रहना चाहिए। अगर आपका दस डॉलर का अमाउंट है वन डॉलर की जगह, ओके, अगर दस डॉलर आपका डिपॉजिट अमाउंट है यहाँ पे लाइव अकाउंट में, तो उस पे जो आपका रिस्क मैनेजमेंट प्लान रहेगा वही आपको सेम अप्लाई करना है around around six to seven months और maybe more you can try. So अगर इस बेसिस पे अगर आप ट्रेड करोगे तो आपका एक कॉन्टिन्यूटी बिल्डअप होगा, जिससे आप ना ही अपने रिस्क मैनेजमेंट को अपना ना ही अपना ख़राब करोगे, ना ही उसको बदलोगे। सिर्फ अगर आपने सेट रखा है अपना टेन डॉलर्स के लिए कि एक डॉलर्स की ट्रेड लेनी है आपको per day, okay, per day, okay, और सेकंड है हंड्रेड डॉलर, वहाँ पे भी अगर आपने यही सेम रूल रखा हुआ है कि आपने रिस्क मैनेजमेंट यहाँ पे दो डॉलर रख दिया है, तो हंड्रेड डॉलर देख के आपको दो डॉलर से ऊपर का चेंज नहीं करना, शिफ्ट नहीं आना चाहिए। सबसे पहला आपका रूल ये रहना चाहिए। Okay, got it. Then second, continuous learning. अब लर्निंग पे आ जाते हैं सब भाई कि आपको कूड़ा नहीं भरना अपने दिमाग में। कूड़ा इन द सेंस ये कि देखो, आप ऐसे में पढ़ रहे हो, सपोर्ट रेजिस्टेंस पढ़ रहे हो, फिबोनाची पढ़ रहे हो एंड एलिगेटर पढ़ रहे हो, जिगजैग पढ़ रहे हो एंड सम मोर इंडिकेटर्स, जिनका भी नाम याद भी नहीं आ रहा है, तो उन सबको पढ़ रहे हो आप डेली बेसिस पे। ये चीज़ अवॉइड करो। ओके, करना क्या है, दो से तीन आपको इंडिकेटर्स यूज़ करने हैं। ओके, और उन्हीं पे प्रैक्टिस करना है डिफरेंट टाइम फ्रेम पे। जैसे यहाँ पे वन मिनट फाइव मिनट पे शिफ्ट हो जाइए, टेन मिनट पे शिफ्ट हो जाइए, वन आवर्स के लिए। जितना ज़्यादा शिफ्ट करोगे उतना ज़्यादा आपका कॉन्टिन्यूस लर्निंग रहेगा और प्रैक्टिस होगा सिर्फ तीन मेजर चीज़ों पे। एक हो गया मान लो ऐसे में अगर आप यूज़ कर रहे हैं, अगर मैं पर्सनल सजेशन दूं, ठीक है, इतने टाइम का अगर एक्सपीरियंस दूं आपको, तो ये सबसे पहले रहेगा S M A, okay, then S N R, मतलब जिन्होंने वीडियो देखी है उनको तो पता होगा, जिन्होंने नहीं देखी है उनको भी बता देते हैं कि एस एन आर का मतलब है सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस। ओके, और इनके ऊपर ऑलरेडी काफ़ी ब्रीफली वीडियो हमने अपलोड की हुई है। देन थर्ड जो आता है, एस एम ए हो गया, एस एन आर भी हो गया, और थर्ड अगर मैं पर्सनल आपको सजेशन दूं तो भाई मेरे हिसाब से बॉलिंजर बैंड्स। ओके, ये आपको फ्लक्चुएटेड मार्केट में सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्स देगा। ठीक है, बॉलिंजर बैंड्स बी भी इसको लिख सकता है, बिग बॉस नहीं, ठीक है, इसका मतलब है बॉलिंजर बैंड्स। तो ये तीन चीज़ें आपको क्लियर हो गई। उसके बाद आता है डिसिप्लिन एंड पेशेंस। पेशेंस सबके पास नहीं आता। देखो, दो जो पहले आपके risk management and continuous learning है, उसके बाद अगर आपका डिसिप्लिन और पेशेंस ही नहीं रहेगा तो आपका उन चीज़ों को करने का फ़ायदा ज़ीरो है। जैसे मैं बताता हूँ, जैसे आप यहाँ पे अभी मार्केट देख रहे हैं, चार्ट आपके सामने है। अभी डिसिप्लिन और पेशेंस, देखो अगर आपको यहाँ पे कोई भी पैटर्न नहीं दिख रहा है तो सबसे पहले रखना है पेशेंस। एक मिनट पे, दो मिनट पे, तीन मिनट पे, दस मिनट पे सारी कैंडल्स को अच्छे से ब्रीफली रीड आउट करो। ओके, अच्छे से मार्केट समझ आ रहा है, नहीं आ रहा कोई बात नहीं, शिफ्ट कर दो करेंसी, आपके पास ऑप्शन है। ओके, नहीं आ रहा है फिर भी नहीं आ रहा है, फिर से चेंज कर दो, अगली करेंसी नहीं आ रही, बहुत सारी करेंसीज है अवेलेबल ना, तो सब यूज़ कर सकते हो आप। उसके बाद भी नहीं आ रहा है तो भाई छोड़ दो लाइव अकाउंट पे ट्रेड करना, डेमो अकाउंट मिला है सबको, वहाँ पे ट्रेड करना स्टार्ट करो। और अगर पैटर्न समझ पा रहे हो अच्छे से और स्ट्रेटजी बिल्डअप कर रहे हो और स्ट्रेटजी वर्क कर रही है आपका डेमो पे, then you can try on live account.
सो, इतनी चीज़ों को अगर आप कर लेते हो तो बिलीव मी, जो 100% में से 90% जो लॉसेज में रहते हैं TRADER, उनसे हट के आप आगे के 10% में अपनी एंट्री कर लोगे इजीली। इतना सा चीज़ है, पर होगा धीरे धीरे, टाइम हर एक चीज़ लेती है। जैसे अगर मार्केट, अगर यहाँ से देखो, मार्केट ना कभी भी ये एकदम से डाउनफॉल हमेशा सबकी लाइफ में ज़रूर आता है। आप कैंडल से आप इसको ईजीली समझ सकते हो। जैसे यहाँ पे मार्केट है, यहाँ तक ऊपर जाने के लिए मार्केट हमेशा देखो यहाँ से कभी ऊपर गया कभी नीचे, ठीक है, अप डाउन्स आते रहे हर एक जगह पे। पर जब डाउनफॉल हुआ भाई एकदम से गिरेगा, ओके, तो गिरा तो इसका मतलब फिर से उठेगा, है ना। अगर गिर गया तो इसको यहाँ पे स्टेबिलिटी के लिए यहाँ पे इसने स्टेबल होना शुरू किया, आगे आगे स्टेबल होगा धीरे धीरे। सेम चीज़ अप्लाई होती है आपके trading की जर्नी में। हमेशा याद रखना कि धीरे धीरे शुरुआत करनी है, एकदम से शुरुआत करोगे, आपने लॉ तो पढ़े होंगे फिजिक्स से, ऑप क्या कहते हैं उसको, equal reaction have opposite reactions, okay. तो अगर आप एकदम से ऊपर जाओगे तो डेफिनेटली उसी स्पीड से नीचे भी आओगे, है ना। तो इसके आपको बेसिस पे याद रखना है, एकदम से आपको यहाँ पे बहुत ज़्यादा मनी की तरफ नहीं जाना है, ना लालच करना है। जितना मिल रहा है पर डे पे, अगर आपका टारगेट हिट हो रहा है वन डॉलर से टू डॉलर तक का, ओके, इनफ है, निकल जाओ बस, इससे ज़्यादा कुछ नहीं, क्योंकि आपको नहीं पता नेक्स्ट स्टेप पे क्या होगा। तो सेफ trading करो और अपनी हैबिट्स को डेवलप करो। इसी तरीके से तुम आगे भी बहुत अच्छे से ट्रेड करके अपना प्रॉफिट निकाल पाओगे और एक सक्सेसफुल TRADER के रूप में बाहर निकलोगे trading से। तो see you in the next video. So till then, bye bye, have a nice day and be safe and be aware.